नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे एक बार फिर से। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो एनालिसिस में इस हफ्ते की शुरुआत में जो हम स्टोरीज ले रहे हैं वह है हमारी पहली स्टोरी कप्पा वेरिएंट। पहले हमने लैम्डा वेरिएंट के ऊपर बात की थी। कप्पा वेरिएंट भी एक बहुत बड़ा मतलब इशू होता जा रहा है, वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में है अभी ये, वेरिएंट ऑफ कंसर्न इसे बनाया नहीं गया है। उसके बाद है फिर आपका D B G E N V O C क्या है ये, इसके बारे में जानेंगे। तीसरा है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। चौथा है भारत और नेपाल के रिश्ते, जिसमें अभी एक आर एस ए एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया है। इसके बाद है स्पर्श, क्या है स्पर्श, इसके बारे में जानेंगे। और हमारी जो लास्ट स्टोरी रहेगी थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, हम रिवीजन मॉड्यूल्स को डालना स्टार्ट करते हैं और हम रिवाइज करेंगे आज P M F M E scheme और आर डी एस यानी रिवैम्प डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम। उसके बाद फाइनली फिर हम लेंगे एमसीक्यूज फॉर प्रैक्टिस। तो चलिए शुरू करते हैं। सेशन में बने रहें, सेशन को लाइक जरूर करें और बढ़िया बढ़िया प्यारे प्यारे कमेंट करें, शेयर करें। हमारी पहली स्टोरी के साथ हम शुरुआत करते हैं जिसमें हमारा है kappa variant. World Health Organization ने कहा है कि Kappa is one of the two COVID nineteen variants, दूसरा डेल्टा था। और ये पहले कहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया, तो भारत में ये आइडेंटिफाई किया गया। किसका कहना है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है। किसके बारे में? कप्पा के बारे में। Delta and Kappa variants are actually siblings, तो भाई भाई भी हो सकते हैं, भाई बहन हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, बट है siblings. The direct descendants of a variant that earlier used to referred as the double mutant और B point one point six one point. It is still listed among variants of interest, not variants of concern by the W H O. तो अभी भी हाल फिलहाल ये वी ओ आई की ही लिस्ट में है, वी ओ सी की लिस्ट में नहीं आया है। हम पहले भी बात कर चुके हैं कि वी ओ आई क्या है और वी ओ सी क्या है। भारत की तरफ से इशू क्या रेज हुआ था? भारत की तरफ से इशू जो इसमें रेज किया गया था वो ये किया था कि भारत ने बोला था कि आप इसको इंडियन वेरिएंट नाम क्यों दे रहे हैं, राइट। तो भारत ने इस पे ऑब्जेक्शन उठाया था कि that is not an Indian variant. B point one point six one seven point one ये जो कोरोना वायरस का ये जो म्यूटेंट है इसको आप इंडियन वेरिएंट मत बोलिए। तो इसके बाद फिर डब्ल्यू एच ओ ने इसको कहा कि ठीक है, हम इसे कप्पा बोलते हैं। B point one point six one seven point two delta है। Just as it named various variants of the corona virus using Greek alphabets. अभी हाल फिलहाल उत्तर प्रदेश में इसके दो केसेस देखने को मिले हैं और फिर से जो महाराष्ट्र में भी केसेस फिर से राइज होने लगे हैं धीरे धीरे, और होप करते हैं कि ऐसा ना हो, लॉकडाउन जैसी सिचुएशंस ना आए, क्योंकि उससे इकोनॉमिक इकोनॉमी पे जो होता है बहुत ज्यादा असर पड़ता है, लोग लोगों की हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और ये सेकेंड वेव में हमने देख लिया था।
इससे पहले पेरू में यानी जो साउथ अमेरिकन कंट्रीज हैं वहां पर लैम्डा वेरिएंट जो है वो पाया गया। वी ओ आई वी ओ सी यानी variant of interest, variant of concern. Variant of concern में क्या होता है दोस्तों कि इसमें बोला जाता है कि ये बहुत सीवियर है, इसमें साफ साफ नजर आता है कम्युनिटी ट्रांसमिशन का। इसके बाद रियल में डेथ्स और हॉस्पिटलाइजेशन, ये जो हॉस्पिटल में जो भर्ती वगैरह होता है, हॉस्पिटलाइजेशन, ये काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। तो ये सारी जो चीजें होती हैं this is called variant of concern, काफी कंसर्न है। वेरिएंट्स ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है कि वो एक स्टेप ऊपर है, अभी वो कंसर्न की लिस्ट में नहीं आया है लेकिन आ सकता है, तो उसके बारे में प्रिडिक्शन वगैरह, उसकी पूरी जो है मतलब जीनोम स्टडी वगैरह चलती रहती है और कोशिश की जाती है कि इस, इसके जरिए कोई कम्युनिटी ट्रांसमिशन ना हो विभिन्न विभिन्न देशों में और various various other population groups में ये ना फैले। तो ये था कप्पा वेरिएंट, राइट, उससे रिलेटेड हमने इसमें बातचीत की। ये बहुत ही खूबसूरत सा इन्फोग्राफिक है जो इंडियन एक्सप्रेस से मैं आपके लिए लेके आया हूँ। Q key mutations in the spike protein, आप जानते हैं स्पाइक प्रोटीन की वजह से ये होता है। इसमें कुछ टर्म्स है जो दोस्तों आपको याद रखना है, जैसे E four eight four K, K four one seven N, ये म्यूटेशंस के नाम है जो कि B point one point three one, three five one and five point one में देखे गए। उसके बाद N F zero one Y, all three variants have mutation in this receptor binding domain on the spike protein. इसके बाद E four four E four eight four Q and that is L four five two R. तो ये सब जो ना आप याद रखिएगा, कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए, राइट। और ये कप्पा है और ये डेल्टा है। वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में इसे रखा गया है, वेरिएंट ऑफ कंसर्न में ये अभी हाल फिलहाल नहीं है, एग्जाम में कुछ भी आ सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगली स्टोरी पे चलते हैं, D B G E N V O C क्या है। अभी हाल फिलहाल आपका जो N I B M G है यानी National Institute of Biomedical Genomics, उन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के फंडिंग की मदद से विश्व का पहला जीनोमिक वेरिएशंस का डेटाबेस ओरल कैंसर के लिए उसको तैयार कर लिया है। तो this is a remarkable achievement for N I B M G that they had created the world's first database of genomic variations in the oral cancer. तो ये जो आपको जो टर्म दिखाई दे रही है this is related to oral cancer और ये एक तरीके का जीनोमिक डेटाबेस वेरिएशंस की बात कर रहा है। D B G E N V O C, a comprehensive flexible database framework developed with an aim to allow potential users to access, query, browse and download clinically relevant somatic and germline variation data from Indian oral cancer patients. देखिए, आप जानते हैं कि कैंसर का बर्डन भारत में बहुत ज्यादा और विभिन्न विभिन्न प्रकार के कैंसर जो है वो हमें दिखाई देते हैं। कैंसर का जो मतलब मेन जो कॉमन कॉज होता है वो होता है सोमैटिक और एक्वायर्ड जीनोमिक वेरिएंट्स। ये जो लोग होते हैं सोमैटिक वेरिएंट्स और जीनोमिक वेरिएंट्स, ये ज्यादातर कॉमन कॉज होते हैं कैंसर के पीछे। और जो जीन्स जो आपके सेल के अंदर जो मतलब जीन्स वगैरह हैं उनको डैमेज करके फिर आपके पर्सनल लाइफ को भी रिड्यूस कर देते हैं। वर्ल्ड कैंसर रिपोर्ट की माने जो डब्ल्यू एच ओ निकालता है, World cancer report twenty twenty, उसमें बोला गया है कि भारत में एस्टिमेट किया गया कि one point one six million new cancer cases in two thousand eighteen हुए। One in ten Indians will develop cancer during their life time and one in fifteen will die of this disease. तो बहुत ही भारी और भयंकर एक तरीके से कह सकते हैं, खतरनाक ये आंकड़े हैं और ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सब दोस्तों आप याद रखिएगा, ये आपको कहीं ना कहीं लिखने में, ऐसे राइटिंग में बिल्कुल मदद कर सकते हैं। These are some data facts from the various reports. The six most common cancer types in the India are breast cancer, oral cancer, cervical cancer, lung cancer, stomach cancer and colorectal cancer. तो भारत में इस तरीके के जो कैंसर हैं ये छह प्रकार के ज्यादा होते हैं, और भी होते हैं। जैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि स्टीव जॉब्स की मौत भी कैंसर से हुई थी। तो क्या आपको मालूम है कि उन्हें किस प्रकार का कैंसर था, उन्हें किस तरीके का कैंसर था? Oral cancer is the most prevalent form of cancer among men in India. क्यों क्यों ऐसा भाई, ऐसा क्यों भारत के लोगों को ही, यानी भारत के मर्दों के साथ ऐसा अन्याय क्यों कि oral cancer is the most prevalent form of cancer among men in India? Because tobacco, तंबाकू खाते हैं चबा चबा के। ग्रामीण इलाकों में आप जाओगे तो रगड़ते हैं एकदम हाथ पे और फिर आराम से लेते हैं अंदर और फिर करते हैं ओरल कैंसर। और ये कोई दो तीन दिन का प्रोसेस नहीं है, सालों से करते आ रहे हैं। सत्रह अठारह की उम्र में सीखा होगा, साठ की उम्र में आ गए और चबाते ही रह रहे हैं। तो उस वजह से ये ओरल कैंसर जो है ज्यादा प्रेवलेंट फॉर्म में भारत में दिखाई देता है। समझ आया कि नहीं आया? कुछ इनिशिएटिव्स इसको लेकर किए गए, जैसे कि national programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke, N P C D C S, मतलब इतना बड़ा नाम है क्या बोले, is been implemented under national health mission के तहत इसको इंप्लीमेंट किया गया। उसके बाद एन जी जी बनाया गया, नेशनल जीनोमिक ग्रिड, जिसमें सैंपल्स वगैरह कैंसर पेशेंट्स के कलेक्ट किए जाएंगे और उसकी मदद से कैंसर ट्रीटमेंट को और एनहांस किया जाएगा और बेहतर किया जाएगा। उसमें कुछ बड़े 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 रिफॉर्म्स लेके आए जाएंगे, राइट। तो ये था ये इस कहानी से related D B G E N V O C related to what? Related to the world's first database of genomic variants in oral cancer, right. Cancer burden in India two thousand eighteen का डेटा है ये, इसको आराम से कवर अप आप कर लीजिएगा। ये छह तरीके के जो हैं भारत में ज्यादातर प्रेवलेंट है और सबसे ज्यादा कौन सा है? ओरल कैंसर मेन में, मेन में बात कर रहा हूं मैं, वुमेन में ब्रेस्ट कैंसर होता है, राइट। तो ये सब हैं सारे, आप पढ़ लीजिएगा, राइट। आगे बात करते हैं, कुछ और फैक्ट्स हैं लाइफ और डेथ के ऊपर, heart disease, diabetes, suicide, cancer. अभी हाल फिलहाल सुसाइड की भी एक रिपोर्ट आई थी, आप में से किसी ने पढ़ी? किसने रिलीज की थी वो रिपोर्ट? सुसाइडल टेंडेंसी को लेके वो रिपोर्ट थी हाल फिलहाल में। हमारी अगली स्टोरी है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। देखिए दोस्तों, ये एक तरीके का सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ए I F scheme है बेसिकली ये एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड दो हज़ार बीस में लॉन्च किया गया था, जब बीस लाख करोड़ का स्टिमुलस पैकेज सरकार ने अनाउंस किया था कोविड नाइनटीन से राहत पाने के लिए, तो उसमें इसको लॉन्च किया गया। This fund will be provided for setting up, इसके जरिए क्या बनाया जाएगा इस फंड से? कोल्ड स्टोर्स, चेन्स वगैरह, वेयर हाउसिंग, मतलब एक जो ट्रांसपोर्टेशन वाला जो सारा एलिमेंट होता है ना, लॉजिस्टिक्स वाला सारा एलिमेंट होता है, वो उसमें कवर अप किया जाएगा। फिर ई मार्केटिंग, उसको ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से जो है लिंक किया जाएगा। फिर पी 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 मॉडल के जरिए क्रॉप एग्रीगेशन और वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें इसमें की जाएंगी।
अब इसमें इसके जो फीचर्स हैं, मेन फीचर्स ये है कि इसमें एक तो किसान होंगे, उसके बाद किसानों से रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशंस है वो होंगे, फिर primary agriculture credit society P A C S भी होगा, मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी होंगी। अभी हाल फिलहाल मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन बना है तो कोऑपरेटिव से याद आया तो मैंने सोचा बता ही दूं आपको। Self help groups, joint liability groups, multipurpose cooperative society, agri entrepreneurs, इसका स्कोप भारत में बहुत ज्यादा है आने वाले टाइम में, ये आप मुझसे लिख के लीजिए ले लीजिए। एग्री एंटरप्रेन्योर्स, अगर सब कुछ इकोसिस्टम और जो फंडिंग वगैरह होती है एक स्टार्टअप की, अगर वो बढ़िया रही, लॉज वगैरह अगर थोड़े से फ्लेक्सिबल किए गए इस सेक्टर के अंदर में, तो ये एक बहुत बड़ा अच्छा इवॉल्विंग सेक्टर आने वाले समय में दिखेगा। Startups and central state agency और local body sponsored P P P projects वगैरह वगैरह। इसमें क्या है कि इसमें एक लाख करोड़ का जो है फंड वो प्रोवाइड किया जाएगा। कौन देगी? बैंक देगी, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन देगी एज अ लोन, जो जो बेनिफिशियरीज है उनको मिला जाएगा। ड्यूरेशन इस फंड का होगा तेरह साल तक, यानी दो हज़ार बत्तीस तक, बत्तीस तैंतीस तक ये फंड रहेगा। Loans will have interest subvention of three percent per annum of a limit of rupees two crore. तो दो करोड़ के लिमिट के लागत से इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन भी दी गई है, राइट। मैक्सिमम कितने पीरियड के लिए? सात साल के लिए ये सबवेंशन जो है वो प्रोवाइड किया गया है। साथ ही साथ सी जी टी एम सी नाम की जो स्कीम है इसको भी इसमें लॉन्च किया गया है। तो ये इसके कुछ वेरियस अदर साइट्स हैं जिसे आप देख सकते हैं, राइट। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, और ये इन्फोग्राफिक है, ये बिंदुओं को आप बिल्कुल बिल्कुल मतलब मिस मत कीजिएगा, इसमें से कुछ भी आ सकता है, राइट। डेट फाइनेंसिंग फैसिलिटी, फिर कॉर्पस एक लाख करोड़ का है, F P Os, S G S, P A C S, startups, agri entrepreneurs, interest subvention of three percent for a period of seven years. Moratorium पे भी बात की गई है कि छह महीने से दो साल तक का रिपेमेंट का समय हम दे देंगे। तो ये सारी इसके अंदर इसमें लागू की गई है। अगली स्टोरी पे अगर हम चलें तो अगली स्टोरी फॉरेन रिलेशन से है, जिस ऐसा देश जिससे रोटी और बेटी का रिश्ता है, राइट। इंडिया नेपाल की मैं बात कर रहा हूँ। रेल सर्विस एग्रीमेंट अभी हाल फिलहाल एक लेटर ऑफ एक्सचेंज जो है भारत और नेपाल के बीच में साइन किया गया, जिसके जरिए <clears throat> ये परमिशन दी गई कि कार्गो ट्रेन ऑपरेटर्स को आप यूटिलाइज कर सकते हैं इंडियन रेलवे नेटवर्क में और नेपाल के कंटेनर में, ताकि जो फ्रेट वगैरह है, ट्रांसपोर्टेशन है वो अच्छा हो, बायलैटरल रिलेशन और बढ़िया तरीके से बने। And this will be, Nepal will be the third country from the Indian ports to the Nepal. तो ये इसमें सारी बातें जो है इसमें एग्रीमेंट में कही गई हैं। अब ये एग्रीमेंट तीन हिस्सों में साइन किए गए हैं, यानी अगर इसके थोड़े से हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे चलें तो इसमें जो पहला था दो हज़ार चार में एग्जीक्यूट किया गया, तब मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज और government of India and ministry of commerce, the government of Nepal, तो मतलब यहाँ से रेलवेज और वहां से मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, इन दोनों के बीच में हुआ था, राइट। और तब बोला गया था कि जो ट्रेन वगैरह है वो नेपाल में जो बीरगंज है और भारत में जो नक्स, नक्सल कह रहा हूँ, रक्सौल, माफ कीजिएगा नक्सल गलती से निकल गया, तो नेपाल में जो बीरगंज है और इंडिया में जो रक्सौल है बिहार के पास, तो वहां से इसको कनेक्शन मिली कि आप यहाँ से मतलब फ्रेट ट्रेन सर्विसेज को ले सकते हैं, यूज कर सकते हैं। The agreement guides movement between India and Nepal by rail. Agreement को हर पांच साल में रिव्यू किया गया और उसके बाद जो दूसरा लेटर ऑफ एक्सचेंज था दो हज़ार आठ में साइन किया गया, जिसमें बोला गया कि कार्गो वगैरह को जो है दोनों देशों के बीच में हम ट्रांसपोर्ट वगैरह करेंगे, बायलैटरल रिलेशंस को मजबूत करेंगे। फिर तीसरा दो हज़ार सोलह में साइन किया गया और इस बार पांच साल के बाद दो हज़ार इक्कीस में इसको आगे एक्सटेंशन फिर से मिली है, राइट। तो ये था आर एस ए की थोड़ी सी मतलब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। भारत और नेपाल के रिलेशन पे अगर हम बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि रोटी बेटी का भी रिश्ता है, साथ ही साथ भारत और नेपाल के जो रिश्ते मजबूत हुए वो उन्नीस सौ पचास की जो ट्रीटी थी, this was the bedrock of the special relations that exist between India and Nepal. अब नेपाल में बुद्धिज्म है और खासकर जो मतलब महात्मा बुद्ध हैं वो लुम्बिनी में ही पैदा हुए थे, जो प्रेजेंट डे नेपाल में है, तो बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार भी रहता है, तो एक ये कल्चरल टाइज भी इस एंगल से दिखता है। फिर बहुत सारे मल्टीपल फोरम्स हैं जहाँ पे मतलब भारत और नेपाल दोनों साथ साथ जुड़े हुए हैं, जैसे बी बी I N है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल। फिर बिम्स्टेक है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, Non Aligned Movement में भी हैं, सार्क में भी दोनों देश हैं। तो ये काफी मतलब एक अच्छा रिश्ता है। लेकिन अभी हाल फिलहाल जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं, ये देखिए, एक तो चाइना वाला एंगल अगर घुसाएं तो बी आर आई को भारत नकार रहा है और नेपाल में मतलब अब तो चीनीज चाइनी चाइनीज जो है गाड़ियां भी दिखने लग गई हैं, तो कहीं ना कहीं नेपाल को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है। और नेपाल तो मतलब मैं तो देखता रहता हूँ कि हर तीसरे चौथे साल में तो इनका कॉन्स्टिट्यूशन ही ये लोग बदलने लग जाते हैं कि फिर से दोबारा नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया, फिर से दोबारा नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया, तो पता नहीं कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन लिख रहे हैं लोग कि स्टेबल है ही नहीं वो कॉन्स्टिट्यूशन। तो बहुत सारी नेपाल में थोड़ी सी मतलब एक पॉलिटिकल क्राइसिस आप कह सकते हैं कि है, और चाइना का जो वहां पे प्रेशर बन रहा है और जिस तरीके से उन्होंने बी आर आई को एक्सेप्ट किया और भारत जिस तरीके से रिजेक्ट कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ये इंडिया नेपाल के रिलेशंस में कुछ ना कुछ एक खटास लेके आता है। फिर अभी जो ट्राई जंक्शन का मामला हो गया था, लिम्पूधरा लिपुलेख वाला, जो बहुत मतलब गरमाया रहा, तो वो भी एक इशू था, राइट। जैसे ये था tri junction trouble, जैसे काला पानी को लेके जो मैप वाला इशू था बेसिकली। और ये सब थोड़ा आप याद रखिएगा कि अठारह सौ सोलह सुगौली ट्रीटी वगैरह नेपाल और ब्रिटिश इंडिया के बीच में, Kali river as a Nepal's boundary with India. तो ये सब जो थोड़ी थोड़ी बातें हैं ये आपको याद रखनी जरूरी है। ये दो हज़ार बीस की पिछले साल की ये बातें हैं, पिछले साल के डेवलपमेंट्स हैं, लेकिन एग्जाम में अभी तक पूछे नहीं गए हैं, तो आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, तो इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारी जो अगली स्टोरी है वो है स्पर्श। स्पर्श क्या है दोस्तों? स्पर्श एक पोर्टल है, system for pension administration Raksha, right. Ministry of Defence ने इसको इंप्लीमेंट किया है। It is an integrated system for automation of sanction and disbursement of the defence pension.
तो जो डिफेंस पेंशन है उसका ऑटोमेटिक सैंक्शन हो, डिसबर्समेंट हो, क्योंकि इसमें बड़ी दिक्कत होती है। दिक्कत ये होती है कि एक इंसान उसने मतलब सरकारी महकमे में काम किया, अपनी तीस साल, पच्चीस साल, बत्तीस साल, पैंतीस साल सर्विस उन्होंने वहाँ पे दी, अपनी लाइफ एक वहाँ पे दी, और उसके बाद फिर जब उनको पेंशन लेने का समय आया और जब उनको ऑफिस ऑफिस और बाबू से बाबू जब उनको घुमाया जाए तो उनको भी कहीं ना कहीं बुरा लगता है यार कि मैं क्या इस सिस्टम का हिस्सा था। तो ऐसा ना हो, और डिजिटल इंडिया को भी तो आगे बढ़ाना है ना, डिजिटल इंडिया का लगना तो चाहिए ना यार कि हम डिजिटल एरा में रह रहे हैं। तो उसके लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है कि एक ऑटोमेशन सिस्टम बनाया जा रहा है कि डिफेंस पेंशन ऑटोमेटिकली सैंक्शन हो, डिस्बर्स हो उसका। This web based system processes pension claims and credit pension directly into the bank accounts of the defense pensioners without relying on any external intermediary. तो ये जो एक्सटर्नल इंटरमीडिएरी है ये बड़ा पंगा करता है। A pensioner portal is available for pensioners to view their pension related information, access services and register complaints if any. Sparsh envisages establishment of service centers to provide last mile connectivity to pensioners who may be unable to directly access the Sparsh portal. The two largest banks dealing with defense pensioners, एक तो एस बी आई इनके साथ काम कर रहा है, फिर पंजाब नेशनल बैंक इनके साथ काम कर रहा है, और सर्विस सेंटर बनाने की जो है वो पूरी तरीके से बात इसमें की जा रही है। पेंशन को लेके कुछ और इनिशिएटिव जो है डिफेंस पेंशन को लेके भारत में लाए गए, जैसे कि one rank one pension scheme, right. तो इस तरीके की स्कीम है। स्पर्श नाम आप याद रखिएगा कि वेब पोर्टल है, पेंशन से रिलेटेड है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने किया है, automation of sanction and disbursement of defence pension है, बस इसमें आपका काम हो जाएगा। और बैंकों के नाम हो सके तो याद रख लीजिएगा कि एस बी आई और पंजाब नेशनल बैंक इसमें कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। तो इस स्टोरी में आपके लिए इतना ही है, राइट। अगली स्टोरी पे चले जो हम रिवाइज करेंगे वो है P M F M E scheme, that is Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprise scheme, right. इसको ये स्कीम को एक साल हो चुके हैं, पिछले साल उनतीस जून को इस स्कीम को लॉन्च किया गया था, याद कीजिए मैंने आपको बताया है। इसमें एम क्या है कि वेल्दी प्रोडक्ट्स बनाना है, मतलब वेस्ट से, माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट से एक वेल्दी प्रोडक्ट बनाना है। साथ ही साथ जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं उनको भी थोड़ा सा मतलब डेवलप करना है, उनको भी उनके भी लाइफस्टाइल को थोड़ा सुधारना है। एक तरीके का ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, सेंट्रली सेक्टर नहीं है, तो ये सब आप याद रखना। This is a centrally sponsored scheme, कहीं भी फंसा देगा आपको एग्जामिनर यू पी एस सी का। इसकी लागत कितनी है? दस हजार करोड़ की इसकी लागत है। इसमें शेयरिंग सिक्सटी फोर्टी रेशियो का है सेंट्रल और स्टेट के बीच में, नाइन्टी टेन रेशियो का है नॉर्थ ईस्टर्न और हिमालयन स्टेट में, सिक्सटी फोर्टी का है with U Ts with legislature and hundred percent by centre and other U Ts. Bharat के अगर फूड इंडस्ट्री की जहां तक इसमें बात की जाए तो भारत का जो फूड एंड ग्रोसरी मार्केट है विश्व में छठे पायदान पर है, सेवेंटी परसेंट सेल्स को कंट्रीब्यूट करता है वर्ल्ड में। India food processing industry accounts for thirty two percent of the country's total food market, तो बहुत बड़ा मार्केट है अपने आप में, one of the largest industries in India and fifth ranked fifth in terms of production, consumption, export and expected growth.
राइट। तो अब ये जो सेक्टर है ये थोड़ा थोड़ा अनऑर्गेनाइज था, जिसमें सरकार का ध्यान खींचा है और सरकार चाहती है कि इसको हम ऑर्गेनाइज करें प्रॉपर तरीके से, क्योंकि ये बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का एक रास्ता बन सकता है, एक रास्ता क्रिएट किया जा सकता है, राइट। और इसमें काफी सारे चैलेंजेस भी हैं और साथ ही साथ इसमें काफी सारी अपॉर्चुनिटीज भी हैं। तो दोनों इसमें बातें हैं। इसमें अभी तक मॉडर्न टेक्नोलॉजी को उतने प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, तो एग्री एंटरप्रेन्योर्स या फिर आप कह लीजिए फूड स्टार्टअप्स वगैरह के लिए भी काफी अच्छा मतलब एक ये रास्ता है। दूसरे स्कीम जो इससे रिलेटेड लॉन्च किए गए हैं, जैसे मेगा फूड पार्क स्कीम और प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम वगैरह जो फूड इंडस्ट्रीज है, इसको लॉन्च इसमें किया गया है। इसमें हमने पहले भी बात की है, पिछले पिछले सेशंस में भी हमने इसमें बात की है। तो ये स्कीम आप मोटा मोटी याद रखिएगा कि ये स्कीम में है क्या, लागत क्या है, किस तरीके की स्कीम है और क्या इसका एम है। तो ये आप रख लेंगे तो आपका काम इसमें बन जाएगा। और ये उससे रिलेटेड कुछ इन्फोग्राफिक है, इसको आराम से पढ़िएगा, बहुत बढ़िया इन्फोग्राफिक है, रिपोर्ट से डायरेक्ट निकाल के लाया था मैं। Revamped distribution sector scheme, R D S scheme जिसे कहते हैं, तो ऑब्वियसली बा, बात है कि आप समझ गए होंगे कि एनर्जी से रिलेटेड है। और इसमें cabinet committee on economic affairs ने कुछ रिफॉर्म्स करने के लिए मंजूरी दे दी है। इसका जो आउटले है थ्री पॉइंट थ्री ट्रिलियन का है, जिसमें से सेंटर का share rupees ninety seven three six one crore का है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो डिस्कॉम्स है, यानी कि जो पावर सेक्टर कंपनियां हैं जो हमारे घरों में बिजली लेके आती है, राइट, जैसे दिल्ली की बात करूं तो टी डी पी एल है, बी एस ईज है, राइट, तो ये सारी जो डिस्कॉम्स हैं इनके जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है उसको किस तरीके से इंप्रूव किया जाए। फिर फाइनेंशियली ये लोग भी, ये कंपनियां पे भी बहुत बड़ी मार है क्योंकि इनको प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है। प्रॉफिट ना हो पाने के बहुत अलग अपने अपने कारण हैं, कुछ पॉलिटिकल रीजंस भी हैं कि वेव ऑफ कर देते हैं इलेक्ट्रिसिटी बिल्स वगैरह, वो भी एक कारण है। साथ ही साथ कुछ इनको फायदा भी नहीं हो रहा है, तो उसको देखते हुए इस स्कीम को लॉन्च किया गया। इसमें यह बोला गया कि ये this will be the umbrella scheme of the all power sector schemes, कि इसको हम एक अम्ब्रेला स्कीम के तौर पे बना देंगे जिसमें सारे पावर सेक्टर रिफॉर्म्स के जो है स्कीम्स आ जाएंगे, जैसे जिसमें आपका इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम हो गया, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना हो गया, प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर यानी सौभाग्य योजना आपका आ गया, तो ये सब इसमें आ जाएंगे, राइट। और इसमें जो एक्शन लिया जाएगा हर स्टेट पे इंडिविजुअली अलग अलग एक्शन लिया जाएगा, किसी को लेके एक कॉमन हम पॉलिसी नहीं बनाएंगे, हर स्टेट के हिसाब से अलग अलग इसमें पॉलिसी के क्रिएट करने की बात इसमें की गई है। डिटेल ये है कि इस स्कीम के तहत दस करोड़ प्रीपेड स्मार्ट मीटर्स को इंस्टॉल करने की बात की गई है और टाइमलाइन कितना लिया गया है, टाइम पीरियड that is दिसंबर दो हज़ार तेईस। साथ ही साथ इसमें बोला गया है कि पी एम कुसुम के तहत हम इसमें फीडर का जो सेग्रीगेशन है, खासकर सोलराइजेशन ऑफ फीडर्स, उसको भी हम लेके आएंगे, इरिगेशन वगैरह का इस्तेमाल करेंगे, मॉडर्नाइज करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स को अर्बन एरियाज में, रूरल एरियाज में भी, राइट। और जो सोलराइजेशन ऑफ फीडर्स हैं, ये कहीं ना कहीं जो सोलर एनर्जी है उसको भी एक अच्छा पुश देगा भारत के अंदर में दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक। और जो रिडक्शन होगा कॉस्ट रेवेन्यू गैप में, उसमें भी काफी मतलब उसके वजह से जो रिडक्शन होगा, जैसे आप कहते हैं ना कि कॉस्ट कटिंग, कॉस्ट कटिंग जो होगी तो उसकी वजह से डिस्कॉम्स जो है वो थोड़े से प्रॉफिट में दिखने लगेंगे और थोड़ा उनका कॉन्फिडेंस भी अच्छा होगा। तो इस स्कीम के तहत जो है ये बातें इसमें की गई, राइट। ये इससे रिलेटेड जो है आपके इंफोग्राफिक है, इसको देख लीजिएगा। हम चलते हैं अपने एमसीक्यूज पे। पिछले एमसीक्यूज में जो हमने बात की थी उनका आंसर देने का समय आ गया है। पहला है जैसे हमारा निपुण भारत मिशन, इसका सही स्टेटमेंट क्या है। पहला स्टेटमेंट मैंने पूछा था कि it is launch as a part of national education policy twenty twenty, ये बिल्कुल सरासर गलत है। ये इसका इसके पार्ट के तौर पे इसे लॉन्च नहीं किया गया, इसके साथ मिलकर इसे लॉन्च किया जाएगा, राइट। मतलब ये अलग लॉन्च किया गया है, ये अलग लॉन्च किया गया है। हालांकि निपुण भारत मिशन के तहत नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के जो विजन है उसकी बात की गई है, बस इसके पार्ट के तौर पे इसे लॉन्च नहीं किया गया। It aims to cover learning needs of children, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, तो ये the correct answer is option B. दूसरा हमने एंटी डंपिंग ड्यूटीज पे आपसे सवाल पूछा था। These are the tariffs levied on imported goods to offset subsidies made to producers to those goods in the exporting country, totally गलत है। साथ ही साथ Directorate General of Trade Remedies is the apex organization, this is correctly correctly true, so the correct option here is option B. तीसरा सवाल हमने पूछा था तिलरी कंजर्वेशन रिजर्व हाल फिलहाल कहाँ देखा गया, तो महाराष्ट्र में जो है इसको देखा गया है, मतलब महाराष्ट्र में देखा नहीं गया, महाराष्ट्र में ये है क्योंकि यहाँ पर किंग कोबरा के जो मतलब स्पीसीज वगैरह थे वो मिले थे। अगर आपको याद होगा तो हमने पिछले सेशन में इस पर बात की थी। तीन सवाल आपके लिए फिर से रेडी कर दिए गए हैं। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन से रिलेटेड आपके लिए क्वेश्चन है। पहला statement it is a constitutional body, दूसरा ministry of law and justice के अंदर आता है, तीसरा the commission has a suo motu power to inquire into any matter if there are reasonable grounds. कौन सा सही होगा जरूर बताइएगा। दूसरा सवाल, which of the following mineral has been estimated to be found in the abundance in the Buxwaha forest. पहली बात तो ये फॉरेस्ट है कहाँ वो भी बता दो, बुक्सवाहा फॉरेस्ट, और इसमें किस तरीके के मिनरल के प्रचुर मात्रा में पाए जाने की बात की जा रही है, आयरन और, डोलोमाइट, किम्बरलाइट या बॉक्साइट। तीसरा सवाल, सिलंबम अभी हाल फिलहाल न्यूज में देखा गया, क्या चीज है ये? चार ऑप्शन आपके लिए है। सिलंबम पे हमने पिछले सेशन में बात की थी, तो करेक्ट आंसर दीजिएगा, पार्टिसिपेट अच्छा रखिएगा। इकोनॉमिक क्रैकर का कोर्स चालू हो चुका है दोस्तों, अगर अभी तक आपने एनरोल नहीं किया है तो आइए एनरोल कीजिए। Learn and be confident with economy like a boss. P T के सब्सक्रिप्शन COURSES भी ऑन है, इसमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। बहुत बढ़िया सेशंस हैं, सीए बीस्टर प्रीमियम और power of ten, excellent editorial analysis with deep and rich insights. हम अगले सेशन में फिर मिलेंगे। टिल then take care, नमस्ते, जय हिंद।